आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ स्वागत है आपका डाउटनेट में आपके प्रस्ण दिया हुआ है निम्न लिखित प्रस्ण में दिये गए पांच सब्दों पर आधारित है and for the big sum दी गई सूशनाओं के आधार पर विवस्था परिवर्तन के बाद प्राप्त अंग्रेजी के नए सब्दों का अर्थपूर्ण होना आवश्यक भी हो सकता है और नहीं भी यदि दिये गए सब्दों के वर्ण को अंग्रेजी सब्दों के करमा नुशार 22 से दाएं विवस्थित किया जाए तो निर्मन लिखित में से कौन सा सब्द दाएं से दूसरा होगा यहाँ पर जो सब्द दिया हुआ है उसको लिखते हैं अंग्रेजी सब्द कोज के अनुसारी से विवस्थित करते हैं तो सबसे पहले ए से शुरू होने वाला सब्द आएगा एंड उसके बाद B से सुरू होने वाला आएगा बिग फिर F से सुरू होने वाला आएगा फॉर फिर उसके बाद S से सुरू होने वाला सब्द आएगा और अंत में T से सुरू होने वाला सब्द आएगा इस तरह से हमने इसे क्रमानुसार लगा दिया अब यहाँ पर पूछा हुआ है दाएं से दूसरा यह बाया हो गया और यह दाएं हो गया दाएं से दूसरा पूछा हुआ है यह पहला हो गया दाएं से और यह दूसरा हो गया दूसरे स्थान पर सम मिल रहा है, विकल्प में देखते हैं, विकल्प नमबर चार, सम सही जबाब होगा, आसा करते हैं, आपको वीडियो पसंद आया होगा, धन्यवाद.